ओम सिरी गनेशाय नमदोस्तू एश्ट्रो समाधान यूट्योब चैनल में आपका हार दिक स्वागत है तुला राशी वालू आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 9 जुलाई से 15 जुलाई यानि की इन 7 दिनों के आपकी राशी के महराशी फल के बारे में कि ये 7 दिन आपकी राशी वालों के लिए कैसे रहने वाले हैं किन-किन चीजों से इनको फायदा होगा किन-किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजनिश और व्यपार कैसा रहेगा और स्वास्थ की महत पपुन जानकरी हम आपको देंगे इसलिए आप लोग इसे वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक पूरा देखें बिल्कुल भी इसे वीडियो को आप मिश ना करें क्योंकि यह वीडियो आपके लिए बहुती बहुती बहुत पापोने रहने वाली हैं दोस्तों वीडियो को आगे शनिदेव के असिरवास से 9 जुलाई से 15 जुलाई याने किन 7 दिनों का यह महत पपोन समय दोस्तों यह समय घर परिवार तथा सम्बंदियों के साथ अच्छा व्यतित होगा अपने संपर्क सूत्रों तथा मित्रों से मेल मुलाकात लाबदायक रहेगी कुछ समय से आप अपने व्यतित्में और अधिक शकारात्मक बदलाव लाने का प्रहतन कर रहे हैं उससे आपको शमाजिक व्य परिवारिक सरहाना भी राप्त होगी दोस्तो इस समय आप अपने प्रभाब साली तथा मेठी वानी द्वारा दूसरों पर अपना प्रभाब बना लेंगे लोग आपके व्यक्तित्म से प्रभाबित भी रहेंगे घर में महत्पपूर्ण व्यक्ति के आगमन से भी किसी महत्पपूर्ण मुद्दे पर विचार दोस्तो इस समय आप धन संबंदी कुछ नई नीतियों की योजनाएं भी बनाएंगे उसमें सफल भी आप रहेंगे इसलिए प्रियासरत आपको रहना आवशक है दोस्तो परिवारिक शुर्दाओं पर भी खर्च होगा किसी नजदी की मित्र के यहां धर्मिक समारों में ज सफलता भी प्राप्त होगी दोस्तो साती सात घर्चों की अधिक्ता रहेगी परन्तु आयके साधन भी बने रहने से दिक्वत आपको महसूस नहीं होगी दोस्तो इस समय अचानक ही किसी अंजान व्यक्ति से मुलाकात होगी और आपके लिए बहुती फैदेवन भी रहेगी अगर कोई प्रॉपर्टी बेचने संबंदित योजना बन रही है तो उस पर ध्यान आप केंद्रित रखें दोस्तो विध्यारती अपनी पढ़ाई के प्रती पूर्ण एकागर चित रहेंगे दोस्तो साती सात यह समय अपने कार्य के प्रती पूर्ण रूप से आप कर रही हैं इसलिए इनका आप सद्यूब्योग करें कोई परिवारिक धर्मिक भोजन संबंदित योजना भी बनेगी जो आपके लिए बहुती फैद्यबंद साबित होगी परन्तु दोस्तों किसी अंजान व्यक्ति से कोई महत्पपूर्ण बात चीत या काम करने से पहले उसके बारे में अच्छी तरह विचार विमार्स तता जांच पड़ताल आप अवश्य करें छोटी सी लापरवाही से आपके साथ धोका दड़ी हो सकती हैं थोड़ा सावधान रहें दोस्तों इस समय कभी-कभी आत्म केंद्रित होने तता एहम की भावना रखने से आपसी बातचीत में कुछ वाद विवाद होने की भी इस्तिती बन रही हैं दोस्तों अपने इन गुणों का आप शकारात्मक रूप में उपयोग करें तो बहतर पलणाम आपको प्राप्त होंगे दोस्तों यह समय अत्यादिक खर्चों की वज़े से आपका बजट भी बिगड़ सकता है इसका अवश्य आप ध्यान रखें घर के किसी व्यक्ति के स्वास्त को लेकर कुछ चिंता रहेगी अपने व्यस्ततम समय में से कुछ समय उनकी देख बाल के लिए भी आप अवश्य निकालें ज़्या दोस्तों कुछ समय परिवारिक तता सामाजिक गति विदियो मे भी आप व्यतीत करें ज़्यादा आत्म केंद्रित होना आपके संबंदों में खटास उत्पन कर सकता है अपने वहवार में लचीलापन बना कर रखना आपके लिए अति आवश्य है ज़्या दोस्तों इस समय किसी वरिष्ट सदस्य कि स्वास्त को लेकर जरासी भी शकारात्मक विचार भी उत्पन हो सकते हैं इसका असर आपकी नीद पर भी पड़ेगा शकारात्मक प्रवर्ति के लोगों के साथ अपना समय आप व्यतीत करें तता कुछ समय एक कांट में बैठकर आत्म चिंतन भी आप अवश्य करें तो आपके लिए लाब प्रद दोस्तो अब बात करें लव लाइफ के नजरिये से तो पती पतनी का आपसी सयोग घर परिवार की विवस्ता को उचित तता खुस नुमा बना कर रखेगा प्रेम संबंद मरियादा पूर्ण रहेंगे परिवारिक सदस्चों के साथ मनुरंजन संबंदी कारों में भी समय व विवस्तता थोड़ी गड़ बड़ा सकती है उनके स्वास्त का तथा परिवार का आप अवश्य ध्यान रखें दोस्तो शाथि साथ इस समय पती पतनी के संबंदों में कुछ खटी मीटी नोक जोक संबंद है परन्तु इस से आपसी संबंदों में और अधिक नजिदी की आ आएगी दोस्तो बात करें आपके करियर और व्यवसाय की तो अभी व्यवसाय के गति विदियो में किसी भी प्रकार के परिवर्तन करने की आप चेश्टा ना करें जैसा वर्तमान में चल रहा है उस पर ही आप ध्यान केंद्रित रखें रोंकरी पेसा लोगों को अपना काम बहुती अधिक ध्यान पूर्वक करने की आवश्टा है दोस्तो यह समय अपनी रुकवी पेमेंट कलेक्ट करने तथा आर्थिक इस्तितियों को मजबूत करने पर आप ध्यान केंद्रित रखें दोस्तो आपको काफी हद तक सफलता भी प्राप्त होगी दोस्तो नोकरी पे प्राव लाने की आवश्ट सकता है और ऐसा करना आपके लिए लाबदायक सावित होगा ओफिस के माहूल में राजनीती जैसी गतिविदियां हो सकती हैं इसलिए आप थोड़ा सावधान रहें दोस्तो कारेचित्र में किसी प्रभावसाली व्यक्ति का योगदान आपके ल प्राप्त होगी जिससे उनको काफी खुसी का अनभव होगा दोस्तो यह समय मार्केटिंग तथा मेडिया से संबंदित सभी काम सुचारू रूप से संपन होते हुए जाएंगे इसलिए पूर्ण रूप से इन कार्यों के प्रती प्रियासरत रहें आर्थिक इस्तिती भी बहतर रहेगी नौकरी पेशा व्यक्तियों का भी ओफिस का वातावरण शांति पूर्ण रहेगा वैवसाइक गति वीदियो के प्रती अपना आप पूरा ध्यान केंद्रित रखें और दूर दराज छेत्रों से वहत्वपूर्ण संपर्क इस्थापित होंगे और अच्छे और भी मिलने की संभावना है परन्तु अपनी योजनाओं को किसी के समक्ष आप जाहिर ना करें क्योंकि आपके साथ चीटिंग हो सकती हैं सावधान रहें दोस्तो बात करें आपके स्वास्त के नजरिये से तो स्वास्त इस समय आपका ठीक रहेगा परन्तु खान पान और दिंचरिया सयमित रखना आपके लिए अतियावशक है दोस्तो शाथ शाथ यह समय आप अपने अंदर उर्जा वे आत्म बल की कमी महसूस करेंगे मेडिटेशन वे योग पर भी आप कुछ समय वहतीत करें तो आपके स्वास्त के लिए बहुती अच्छ रहेगा या दोस्त आप योग करें प्रणियाम करें स्वस्त रहें